तो दोस्तों, आज के जो वीडियो है बहुत ही इम्पोर्टेंट है। दोस्तों, बहुत लोगों ने कमेंट किया, बहुत लोग का क्वेश्चन है कि सर जो हमारा kreditbee एप्लीकेशन में loan चल रहा है, अगर हम इस loan को क्लोज करें तो नेक्स्ट जो loan अमाउंट है वो कितना मिलेगा। देखो भाई, मैं आपको बता दूं, पिछले महीने में पिछले महीने में मेरा जो loan वो पच्चीस हज़ार रुपये का एक्टिवेट था, ठीक है। तो काफ़ी लोगों ने पूछा कि अगर आप ये पच्चीस हज़ार रुपये का loan अमाउंट क्लोज कर दोगे सर, तो इसके बाद इसके बाद जो है नेक्स्ट अमाउंट कितने का मिलेगा, वीडियो बना करके बताओ, ठीक है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आज के इस वीडियो में पूरी जानकारी बताऊंगा, step by step video complete जरूर देखें। यहाँ पर हम kreditbee एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, ठीक है, डाटा को ऑन कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमारा kreditbee एप्लीकेशन ओपन हो रहा है। kreditbee एप्लीकेशन एक आरबीआई रजिस्टर्ड एप्लीकेशन है, आरबीआई रजिस्टर्ड कंपनी है, एनबीएफसी पार्टनर है। आपको यहाँ पर किसी भी प्रकार का कोई प्रॉब्लम नहीं होगा अगर आप loan apply करते हो तो। अब यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो मेरा पच्चीस हज़ार रुपये का loan था, उस loan को जैसे मैंने क्लोज किया तो यहाँ पर मेरा जो नेक्स्ट loan पास हुआ वो हुआ है छत्तीस हज़ार रुपये का, मतलब कि ग्यारह हज़ार रुपये की यहाँ पर लिमिट इंक्रीज की गई है, ठीक है। आप अगर आपका भी पच्चीस हज़ार रुपये का loan अमाउंट चल रहा है, आप सोच रहे होंगे कि मैं भी बंद कर दूं तो छत्तीस हज़ार का मिल जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता है। देखो भाई, यहाँ पर होता क्या है, पूरा सिस्टम आपके सिविल स्कोर पर निर्भर करता है और आपने किस प्रकार से ईएमआई पे की है उस पर निर्भर करता है, ठीक है। तो मेरी EMI continue time to time pay हुई है और मेरा सिविल स्कोर भी अच्छा है, इसलिए मुझे छत्तीस हज़ार का loan मिल गया, ठीक। लेकिन मैं आपको बता दूं कि अगर आपको छत्तीस हज़ार का नहीं मिलेगा तो पच्चीस हज़ार का जैसे आप loan अमाउंट क्लोज करोगे तो बत्तीस हज़ार का आपको ज़रूर मिलेगा, वो भी सात महीने के लिए, ठीक है। ये मिला है मुझे नौ महीने के लिए, ठीक है, और पिछला loan था मेरा वो था आठ महीने के लिए, ठीक है। तो ऑलमोस्ट यहाँ पर एक बात मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ऑलमोस्ट एक ज़रूरी बात है कि ये जो एप्लीकेशन है ये किस प्रकार से काम करती है। देखो मेरा जो फर्स्ट loan अमाउंट था वो था पंद्रह सौ रुपये का, और उसके बाद में सेकंड loan मिला मुझे वो मिला पच्चीस सौ का। फिर जो तीसरा loan था वो मिला था मुझे करीबन करीब पाँच हज़ार का, उसके बाद मिला था ग्यारह हज़ार का, उसके बाद मिला था दोस्तों अठारह हज़ार का, फिर मिला था पच्चीस हज़ार का और फिर मिला छत्तीस हज़ार का। इस प्रकार से loan अमाउंट की ग्रोथ मेरी बढ़ी थी, ठीक है ना। तो यहाँ पर पूरा निर्भर सिबिल पे करता है, पूरा निर्भर जो है ना दोस्तों इनके सिस्टम पे करता है। kreditbee एप्लीकेशन कंपनी वालों से अगर आप कॉल पे बात करोगे और उनसे पूछोगे कि सर मैं ये loan अमाउंट बंद कर दूं तो नेक्स्ट loan अमाउंट मेरा कितना है, तो वो भी नहीं बता पाएंगे, ठीक है। उनको भी पता नहीं रहता कि नेक्स्ट loan अमाउंट आपको कितना मिलेगा। वो आपको यही करेंगे, कहेंगे कि पूरा जो सिस्टम पर निर्भर है, सिस्टम कितना देता है वो आप देख लेना loan क्लोज होने के बाद, तो फाइनली जो मेरा प्रूफ है, जो आप मांग रहे थे कि सर कितना loan अमाउंट आपका इंक्रीज हुआ पच्चीस हज़ार का रिपेमेंट करने के बाद, तो वो प्रूफ मैंने आपको दिखाया भैया। पच्चीस हज़ार का loan अमाउंट मैंने जो है loan को रिपेमेंट किया, छत्तीस हज़ार का रिसीव किया। अब इसके बाद कितना loan अमाउंट मिलता है वो पता नहीं है, ठीक है। चालीस हज़ार भी मिल सकता है, पचास हज़ार भी मिल सकता है, या फिर अकाउंट क्लोज भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। इसमें कुछ भी मैं नहीं बोल सकता, पूरा सिस्टम और पूरा सिविल पे निर्भर है, समझ गए। उम्मीद करता हूं कि आपका जो क्वेश्चन था उसका मैं आंसर दे सका। और वीडियो आपको अच्छा लगा तो एक लाइक कर दें, दोस्तों के साथ शेयर कर दें। और अगर फिर भी आपके मन में कोई कमेंट रह जाता है, कोई मतलब कहाँ आपके मन में कन्फ्यूजन रह जाता है, तो कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर टेलीग्राम पे हमसे बात कर सकते हैं। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।